हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ एक ऐसा काम जो आप अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं एंड उससे आप online अर्निंग कर सकते हैं। अगर आपको कोई स्किल नहीं आती है, सिंपली वर्क करना चाहते हैं, तो ये काम उन लोगों के लिए है जो एक स्टूडेंट हैं, पार्ट टाइम वर्क करना चाहते हैं या थोड़ा बहुत काम करके अर्निंग करना चाहते हैं, तो फिर आप लोगों के लिए ये वेबसाइट है जहाँ पे आप काम कर सकते हैं। तो चलिए मोबाइल स्क्रीन पर सीखते हैं कैसे हमें अकाउंट बनाना है, कैसे हमें वर्क करना है और कैसे हमें पेमेंट लेना है। सब कुछ मोबाइल स्क्रीन पे आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको गूगल पे सर्च करना है पीको वर्कर्स डॉट कॉम। जैसे ही आप सर्च करते हो आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन करना है। यहाँ पे आपके सामने पीको वर्कर्स डॉट कॉम की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना होगा। तो सबसे पहले इस वेबसाइट पे हमें अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही हम यहाँ पे साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, हमारे सामने साइन अप वाला पेज ओपन हो जाता है, जो कि हमें यहाँ पे फॉर्म को फिल कर लेना होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम डाल देना होगा। रियल नेम बोल रहा है तो आपको यहाँ पे रियल नेम डाल देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड को चूज़ कर लेना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे निक नेम डालना होगा। आप यहाँ पर कोई सा भी निक नेम आप चूज़ कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे कंट्री चूज़ कर लेना होगा, आप किस कंट्री से हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे दोनों टर्म एंड कंडीशन पे टिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको साइन अप पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप साइन अप करते हो आपके ईमेल पे एक वेरिफिकेशन लिंक भेजा जाएगा। आपको अपना ईमेल को ओपन करना होगा। जैसे ही आप मेल ओपन करते हो आप यहाँ पे देख सकते हो पीको वर्कर की तरफ से मेल आया हुआ है। आपको इस वाले लिंक पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस वाले लिंक पर क्लिक करते हो तो आपका अकाउंट जो है वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने के बाद आपको गूगल पे फिर से आना है, यहाँ पे peak workers dot com search करना है। इसके बाद इस वाली वेबसाइट को फिर से ओपन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ से अपना ईमेल पासवर्ड डाल के यहाँ पे आपको लॉगिन हो जाना होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा डैशबोर्ड ओपन होके आ गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे फिर से क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे काम आपको दिख रहे हैं, जो कि इन सभी काम को करने के बाद आपको अमाउंट भी मिलने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हो इस काम को करने के लिए हमें zero point zero three zero dollar मिलने वाले हैं। तो दोस्तों हमें इस पर वर्क क्या क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको कैटेगरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप कैटेगरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कैटेगरी के काम मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे आपको दिख रहा होगा साइन अप।
तो साइन अप में आपको क्या करना होगा, यहाँ पे मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करते हैं, इसके बाद अप्लाई करते हैं, इसके बाद जितने भी साइन अप से रिलेटेड जॉब रहेंगे आपके सामने तुरंत इंस्टेंटली यहाँ पे आ जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे 475 रिजल्ट शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे साइन अप पे वर्क क्या करना है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक एप्लीकेशन पे साइन अप करने पे आपको zero point two one zero dollar मिल रहे हैं और आपको यहाँ पे बहुत सारे जॉब मिल जाने वाले हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप इन सभी जॉब को एक दिन में कर लेते हो तो आप यहाँ से 10 से 20 डॉलर आराम से यहाँ पे ईजिली बना सकते हो सिर्फ वन डे में। अगर आप यहाँ पे जितना काम करोगे उतना आपका अर्निंग होगा। और बहुत सारे मेथड है, मैं आपको बताता हूँ कौन-कौन मेथड है जहाँ से आप अर्निंग कर सकते हो। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस, इसमें आपको वर्क क्या-क्या करना होता है। तो जैसे ही यहाँ पे मैं फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक करता हूँ, फर्स्ट वाले जॉब पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस जॉब को आपको करने के zero point two one zero dollar मिलने वाले हैं और आपको वर्क ही क्या करना होगा। तो फ्रेंड्स आपको इस वाली वेबसाइट पे जाकर इनका एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको साइन अप करना होगा। इसके बाद रेफरल कोड इनका ये वाला डालना होगा। जैसे इनका ये वाला रेफरल कोड आप यूज करते हो, इसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर पे लिख के आ रहा है after completing the sign up verify our email address. तो आपको अपने ईमेल से इस एप्लीकेशन को वेरीफाई करना है। तो फ्रेंड फोर नंबर पे आपको यहाँ पे केवाईसी को कंप्लीट करना होगा। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे आपको केवाईसी को फिनिश करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेवन्थ नंबर पे एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। वहाँ पे आपको जो है इनका स्पॉन्सर डिटेल्स जो है स्क्रीनशॉट लेना होगा उस एप्लीकेशन का। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट उस एप्लीकेशन का ले लेंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्या करना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको चूज़ फाइल पे सबमिट कर देना होगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे केवाईसी वाला जो है यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पे अपलोड करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको स्पॉन्सर वाला जो है स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पे अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद आप यहाँ से सबमिट प्रूफ पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, बस आपको इतना सा काम करना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट कर देते हो, यहाँ पे zero point two one zero dollar आपको यहाँ पे इंस्टेंटली मिल जाता है। और आपका जैसे ही इस वेबसाइट पे दस डॉलर होता है, आप इंस्टेंटली यहाँ से पे आउट भी ले सकते हो। इस वेबसाइट का जो मिनिमम विड्रॉल है, यहाँ पे आपका दस डॉलर होते ही आप विड्रॉल ले सकते हो।